Uttar Pradesh के Pilibhit में एक शादी इस समय खूब सुर्खियां बटोर रही है। यहां जेल में बंद एक कैदी शादी करने के लिए चार घंटे की पेरोल पर बाहर आया। कोर्ट के आदेश के बाद कैदी को चार घंटे की पेरोल मिली थी, जिसके बाद कैदी पुलिस अभिरक्षा में बाहर आया और उसने अपनी दुल्हन के साथ शादी की। शादी करने के बाद दूल्हा दुल्हन को वापस उसके परिवार के पास छोड़कर जेल में आ गया। और सबसे दिलचस्प बात यह है कि दूल्हे को जेल पहुंचाने वाली लड़की कोई और नहीं बल्कि उसकी दुल्हन ही है। दरअसल Pilibhit की रहने वाली लड़की की शादी शाहजहांपुर जिले के निगोही थाना क्षेत्र निवासी अमित कुमार के साथ तय हुई थी। शादी तय होने के बाद दोनों के बीच में बातचीत शुरू हुई। दोनों मिलने लगे, बातचीत बढ़ने लगी। कुछ दिनों बाद युवक और लड़की के बीच दहेज की मांग को लेकर झगड़ा हो गया और पीड़िता ने अपने ही मंगेतर पर थाने में शिकायत दर्ज कर दहेज एक्ट सहित जबरन रेप का केस दर्ज करवा दिया। केस दर्ज होने के बाद पुलिस ने फौरन ही अमित को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया, लेकिन शादी की तारीख पहले ही तय हो चुकी थी। शादी टूटने से सोनम के घर पर पहाड़ टूट पड़ा। वहीं जेल जाने के बाद लड़के के परिवार वालों ने समझौते की बात रखकर अमित की युवती से शादी कराने की बात कही, जिसके बाद तेईस अगस्त को शादी की बात तय हो गई। दोनों पक्षों ने कोर्ट में जाकर अपना अपना हलफनामा दाखिल किया और आपस में सुलह समझौते कर रेप के आरोपी ने लड़की से शादी करने की गुजारिश की। फिर सुनवाई के दौरान कोर्ट ने लड़के को चार घंटे की पेरोल दे दी और पुलिस अभिरक्षा में उसे शादी कर अपना प्रूफ कोर्ट में दाखिल करने के आदेश भी दे दिए, जिसके बाद पुलिस अभिरक्षा में शादी की गई। शहर में पुलिस अभिरक्षा के बीच इस दूल्हे की शादी को लेकर काफी चर्चा है।